हेलो दोस्तों दोस्तों आप सभी का मेरे चैनल पर स्वागत है। मैं आज वृंद जी का एक दोहा पढ़ा रही हूँ, तो चलो मैं शुरू करती हूँ। सबै सहायक सबल के, कोई न निवल साय, पवन जगावत आग को, दीपे ही देत बुझाए। सबसे पहले शब्दार्थ देख लीजिए। सबै का मतलब होता है सब लोग और सहायक का मतलब होता है सहारा देने वाला या सहायता करने वाला। सबल मतलब शक्तिशाली व्यक्ति और निवल का मतलब होता है कमज़ोर या असहाय व्यक्ति। पवन मतलब हवा और दीपई का मतलब है दीपक। इस दोहे में कवि ने लालच के कारण या स्वार्थ के कारण सहायता करने वालों पर व्यंग किया है। हमें सभी लोगों की, चाहे वो गरीब है चाहे वो अमीर है, सभी लोगों की सहायता निस्वार्थ भावना से करनी चाहिए। अब इस दोहे का पहले मैं आपको सरल अर्थ बताऊंगी और उसके बाद भावार्थ बताऊंगी। आप वीडियो क्लास तक देखिएगा। तो सबसे पहले सरल अर्थ देख लीजिए। सबै सहायक सबल के, सबै मतलब सभी लोग, सहायक मतलब सहारा देते हैं या सहायता करते हैं, सबल मतलब शक्तिशाली व्यक्ति का, सभी लोग शक्तिशाली व्यक्ति को सहारा देते हैं। कोई न निवल साय, कोई भी निवल मतलब कमज़ोर, गरीब या असहाय व्यक्ति को साय मतलब सहारा नहीं देता है, कोई भी कमज़ोर व्यक्ति को सहारा नहीं देता है। अब इसी बात को कवि ने आग और दीपक के एग्जाम्पल से समझाया है। तो देखिए, पवन जगावत आग को, पवन मतलब हवा, जगावत मतलब प्रज्वलित करती है, जलाती है आग को, कि हवा आग को प्रज्वलित करती है, हवा आग को जलाने का काम करती है। दीपई देत बुझात, पर वही दीपई मतलब दीपक को बुझा देती है, क्योंकि दीपक कमज़ोर होता है इसीलिए। अब इसका आप भावार्थ देख लीजिए। कवि वृंद जी कहते हैं कि सभी लोग शक्तिशाली लोगों को सहारा देते हैं, गरीब असहाय लोगों को कोई सहारा नहीं देता। जैसे हवा आग को जलाने का काम करती है परंतु वह दीपक को बुझा देती है, अर्थात जो शक्तिशाली है उसे लोग और अधिक शक्तिशाली बनाते हैं और जो कमज़ोर गरीब है उसे और अधिक कमज़ोर और असहाय बना देते हैं। इस दोहे की सीख यह है कि हमें सभी लोगों की निस्वार्थ भावना से सेवा करनी चाहिए। धन्यवाद।